हेलो दोस्तों, मैं हूं कुलदीप सिंह और आप देख रहे हैं FISH AND POULTRY ADDA। कल मैंने एक वीडियो डाली थी अपनी, जिसमें मैंने आपको बताया था कॉस्टिंग के बारे में। चिक्स आने से पहले या चिक्स डालने से पहले आप एक बार कॉस्टिंग ज़रूर कर लें। तो दोस्तों मुझसे कुछ इसमें मिस्टेक हो गई थी, तो वो मिस्टेक को क्लियरेंस करने के लिए, बिल्कुल क्लियर करने के लिए मैंने ये सेकंड वीडियो दोस्तों आपके लिए जल्दी जल्दी बना रहा हूँ, ठीक है। तो पोल्ट्री फार्मिंग में मैंने जो आपको टोटल कॉस्ट जो बताई थी, total cost, total, total cost one K G bird होने में, है ना, बर्ड मतलब मुर्गा, मुर्गा होने में जो मैंने टोटल कॉस्ट बताई थी वो मैंने 85 पर केजी बताया था दोस्तों, ठीक है। तो इसमें जो मैंने 85 पर केजी बताया था वो मैंने आपको एक केजी का फीड का कॉस्ट लेके बताया था, ठीक है। एक केजी की फीड की जो कॉस्ट थी वो मैंने कितनी बताई थी आपको, 45 पर केजी। लेकिन, लेकिन, लेकिन मैं आपको इसमें एक बात बताना भूल गया, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। एक केजी का जो मुर्गा होता है या बर्ड होता है, उसको एक केजी का होने में लगभग वो 1.5 केजी आपका दाना खाता है। एक हमारे सब्सक्राइबर भाई हैं, उन्होंने कमेंट सेक्शन में मुझको बोला था कि सर आप कैलकुलेशन गलत कर रहे हो। बिल्कुल सर, मैं बिल्कुल गलत कर रहा था, इसलिए मैं ये, अ, रिव्यू वीडियो बना रहा हूँ जल्दी से, ठीक है। तो 1.5 केजी दाना खाता है एक मुर्गा एक किलो का होने में। तो ध्यान रखना, 2 किलो का होने में मुर्गा कितना दाना खाएगा, 3 केजी मुर्गा दाना लगभग दोस्तों हमारा खाएगा 2 केजी का होने में। तो दोस्तों तो जल्दी से हम लोग एक के, एक केजी की कॉस्ट निकाल लेते हैं, ठीक है, कि एक केजी की कॉस्ट कितनी आएगी। तो देखिए, मान लीजिए आपने चिक्स लिया, कितने का, 30 रुपये पर चिक्स, ठीक है। फीड की कॉस्ट मैंने आपको 45 लगाई थी, इस समय 40 चल रही है, ठीक है। वो मैंने मैक्सिमम लगा के देख लिया था, जब कब जब सोयाबीन, अ, काफ़ी महँगा था तो उस समय फीड की कॉस्ट दोस्तों ज़्यादा हो गई थी, लेकिन फीड की कॉस्ट जो है वो थोड़ी सी कम हुई है। इस समय जो फीड की कॉस्ट चल रही है वो लगभग 40 रुपये पर केजी चल रही है दोस्तों, 40 रुपये पर केजी। जगह जगह का डिफरेंस हो सकता है, हमारे यहाँ इतनी चल रही है, ठीक है, आगरा में। तो 40 रुपये पर केजी के हिसाब से अगर बात करें तो 50 किलो का बैग होता है, लगभग 2000 का जो कट्टा है वो आपका एक बैग पड़ जाता है। लेकिन 40 रुपये में मैं मान के चल रहा हूँ, प्री स्टार्टर महँगा आता है, स्टार्टर और थोड़ा सा सस्ता आता है और फिनिशर और थोड़ा सा सस्ता आता है। तो 40 रुपये पर केजी की बात करूँ तो 2 किलो का होने में कितना दाना खा रहा है दोस्तों, 3 किलो दाना खा रहा है। तो यानी कि 40 गुणा 3 मतलब 120 रुपये का तो ये दाना ही दाना खा जाएगा, खा जाएगा नहीं खा जाएगा, ठीक है। मैं 1 किलो पे कॉस्ट निकालूंगा अभी, देखो 120 का हो गया दाना, और जो मैनेजमेंट कॉस्ट है वो मैं आपका कितना लगा रहा हूँ, दस रुपये लगा रहा हूँ। मैनेजमेंट कॉस्ट लगा रहा हूँ दस रुपये, जिसमें आपका लेबर आ जाता है, जिसमें आपका मैनेजमेंट आ जाता है, लाइट आ जाती है, पानी आ जाता है, लीटर आ जाता है, सारे खर्चे दोस्तों मैं दस रुपये में लगा रहा हूँ एक किलो पे होने में। तो अब हम कैलकुलेट कर ले रहे हैं टोटल दो किलो का मुर्गा होने में कितना आपका, फिर मैं आपको बताऊंगा एक किलो का होने में कितना पैसा लग जाएगा। तो तीस रुपये ये और एक सौ बीस रुपये ये और दस रुपये ये, तो कितना हो गया, एक सौ बीस ये हो गया, तीस ये हो गया, दस ये हो गया, ज़ीरो चार सिक्स वन सिक्सटी। यानी कि आप दोस्तों देख रहे हैं एक सौ साठ रुपये जो है वो दो किलो का मुर्गा हमारा टोटल हो जा रहा है एक सौ साठ रुपये में, ठीक है। अब अगर मैं इसको एक केजी बताऊं कि एक केजी में मेरी कितनी कॉस्टिंग आ रही है, एक किलो मुर्गा होने में मेरी कितनी कॉस्टिंग आ रही है, तो एक केजी का मुर्गा होने में मेरी जो कॉस्टिंग आ रही है एक सौ साठ बट्टे दो, यानी कि मेरी एक किलो का मुर्गा होने में अस्सी रुपये की कॉस्टिंग दोस्तों मेरी आ रही है। तो इस बिहाफ पे आप चेक करिए कि मेरी कॉस्टिंग कितनी आ रही है, ठीक है। इस मेथड से आप पता लगा सकते हैं कि मेरी एक किलो मुर्गा जो होने में वो कितनी कॉस्टिंग आ जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरी जो कॉस्टिंग आ रही है वो अस्सी रुपये आ रही है। कल मैंने जो कॉस्ट लगाई थी फीड की वो पैंतालीस रुपये लगाई थी, ठीक है। तो पैंतालीस रुपये लगा के भी आप कर सकते हैं। पैंतालीस रुपये अगर लगा के आप करेंगे तो तीन किलो दाना खाएगा, पंद्रह बारह तेरह, एक सौ पैंतीस रुपये का तो दाना ही दाना खा गया। फिर उसके बाद तीस रुपये का आपका चिक्स हो गया एक, और दस रुपये आपका मैनेजमेंट कॉस्ट लगा लो, तो ये चार और ये सात और ये एक सौ पचहत्तर रुपये दो किलो का होने में आपका मुर्गा हो जाएगा। ये कब, जब पैंतालीस रुपये आप लोगे तब, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मैंने चालीस रुपये लिया है। फीड की कॉस्ट जो होती है बढ़ती है और घटती रहती है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे पैंतालीस से लिया तो यहाँ पे एक सौ पचहत्तर आ रहा है, और अगर आप एक सौ पचहत्तर का हाफ करोगे, एक सौ पचहत्तर का अगर आप हाफ करोगे तो दो आठ सोलह और एक बचा दो सात चौदह, मतलब एट्टी सेवन के करीब आपकी कॉस्टिंग एक किलो मुर्गा होने पे आ जाएगी। तो यही चेक करना है आपको। और मैंने आपको बताया था अगर आपकी कॉस्टिंग अस्सी या पचहत्तर या सत्तर के बीच में आ रही है तो ही मुर्गा डालें, अन्यथा थोड़े दिन रुक जाएं, जब तक चिक्स सस्ता ना हो जाए तब डाल दें, दस रुपये सस्ता या पाँच रुपये सस्ता, तब आपको प्रॉफिट होने के चांसेस हो सकते हैं। तो मैंने ये कल मैंने यही मिस्टेक कर दी थी यहाँ पे कि मैंने एक किलो फीड लिख लिया था एक किलो मुर्गा होने के लिए। ऐसा नहीं है, एक किलो मुर्गा होने में आपका, एक केजी मुर्गा होने में आपका फ्रेंड वो डेढ़ किलो दाना खाता है, ठीक है। और दो किलो का मुर्गा होने में लगभग वो तीन किलो दाना आपका खा जाता है। मैं नहीं चाहता दोस्तों मैं अपनी तरफ से कोई गलत बात बताऊं, इसलिए मैंने ये रिव्यू वीडियो तुरंत तुरंत मुझे लगा कि हाँ मैंने गलती करी, तो मैंने तुरंत आपको ये वीडियो बना के पूरा मतलब क्लियर कर दिया कन्फ्यूजन आपका। तो इस तरीके से आप अपनी कॉस्टिंग निकाल सकते हैं दोस्तों। अगर आपकी अस्सी कॉस्टिंग आ रही है, ठीक है, अगर इस समय आपकी अस्सी, अस्सी कॉस्टिंग आ रही है और आपका मुर्गा मान लो उठ गया अठासी में, और आपका मुर्गा अगर उठ गया नवासी में या नब्बे में, तो आपको एक किलो पर दोस्तों कितना प्रॉफिट हो जाएगा? नौ रुपये का प्रॉफिट होगा कि नहीं होगा? अगर एट्टी नाइन चलेगी तो, या नब्बे चलेगी तो दस रुपये का प्रॉफिट हो जाएगा, नहीं हो जाएगा दोस्तों? और अगर आपका दो हज़ार के जी भी अगर आपका वेट बैठा टोटल मुर्गों का, अगर आप एक हज़ार मुर्गे पाल रहे हैं तो, तो लगभग आपका बीस हज़ार रुपये एक हज़ार मुर्गे पे प्रॉफिट हो जाएगा, नहीं हो जाएगा? ठीक है। और जैसे जैसे आपके मुर्गे ज़्यादा होंगे तो उस हिसाब से आपका प्रॉफिट बढ़ता जाएगा। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। मैं आपको अपना जो गलती है मैंने जो करी थी वो आपको रिव्यू कराने के लिए मैंने ये वीडियो बनाई थी। अगली इसी तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों, और वीडियो को लाइक जरूर मार दीजिएगा ताकि वीडियो बनाने का इसी तरीके का मोटिवेशन दोस्तों मुझे मिलता रहे। भाई का कमेंट आया था तो मैंने तुरंत ही उसको रिप्लाई किया, गलती थी इसलिए दोस्तों, ठीक है। तो मैं नहीं चाहता कि मेरे माध्यम से कोई भी गलत इन्फॉर्मेशन मैं दूँ अपने सब्सक्राइबर भाई लोगों को। तो इसी तरीके की वीडियो देखते रहिए। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.